हेलो फ्रेंड्स, बीएससी की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बीएससी फर्स्ट ईयर जूलॉजी का थर्ड सेमेस्टर है सेल बायोलॉजी एंड जेनेटिक्स। और जैसा कि आप लोगों को पता है, इस सेमेस्टर से हम काफ़ी सारे वीडियोस बना चुके हैं। ठीक है, सेल बायोलॉजी के टॉपिक्स हम काफ़ी सारे टॉपिक कवर कर चुके हैं, जैसे कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जामिनेशन पेपर के लिए, लॉन्ग क्वेश्चन में हर साल पूछा जाता है। इसके अलावा सेल क्या है, सेल का सेल की थ्योरी, सेल के स्ट्रक्चर, सेल का function, प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक सेल में डिफरेंशिएशन, वो सब हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इसके अलावा जैसे cell organ, important cell organ जैसे कि ribosome, endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosome. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे न्यूक्लियस के बारे में। ध्यान रहे माइटोकॉन्ड्रिया का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो भी मैं अपलोड कर चुका हूँ, एक अलग से वीडियो बना चुका हूँ माइटोकॉन्ड्रिया के ऊपर, उस पर भी लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अगर आप देखें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की अगर मैं लिस्ट बनाऊं इसके अंदर, इन सेल बायोलॉजी के अंदर, तो एक तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है जो आपका साढ़े सात नंबर में हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है, और एक माइटोकॉन्ड्रिया से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। Endoplasmic reticulam पर भी लॉन्ग क्वेश्चन कई बार देखा गया है। और ये जो आप मैं टॉपिक कराने वाला हूँ न्यूक्लियस, इसके ऊपर भी एक लॉन्ग क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है। शॉर्ट क्वेश्चन इसमें डेफिनेटली आपसे न्यूक्लियोलस क्या होता है, न्यूक्लियर एनवलप, nuclear pore, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इससे शॉर्ट क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं न्यूक्लियस से रिलेटेड। तो आज के इस वीडियो में हम न्यूक्लियस को कवर करेंगे, न्यूक्लियस की स्ट्रक्चर क्या है, न्यूक्लियस का function क्या है। एक important experiment, most important experiment आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ, Hammerling experiment, इसी वीडियो के अंदर। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि प्रूव करता है कि जो न्यूक्लियस है वो सेल का ब्रेन की तरह वर्क करता है। ठीक है, जिस तरह से ब्रेन हमारी बॉडी को कंट्रोल करता है, इसी तरह से जो न्यूक्लियस है वो पूरे सेल को कंट्रोल करता है। जो इस एक, एक, ये जो एक्सपेरिमेंट है हैमरलिंग ने दिया था, जिसको हम आज हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा जो सेल का, सेल के अंदर जो न्यूक्लियस का function है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उसको भी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
चलिए दोस्तों हेडिंग डालते हैं न्यूक्लियस। अब हम यहाँ पर न्यूक्लियस का जितना भी बेसिक इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और पहले ही बता देता हूँ, ऐसे स्टूडेंट जिनके एग्जामिनेशन पेपर एमसीक्यूज़ बेस्ड होते हैं उनको मैं पॉइंट्स बताता रहूँगा, आप नोट करते रहेंगे एमसीक्यूज़ के लिए। ठीक है, कैसे ऐसे बहुत सारे ऐसे कॉलेज है जहाँ पर बीएससी में एमसीक्यूज़ बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उनको मैं जो जो पॉइंट्स आपको बताता रहूँगा एमसीक्यूज़ के लिए, आप नोट करते रहिए। तो अभी फिलहाल हम इस क्लिप के अंदर सबसे पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन निकालेंगे। ठीक है, ये दो डायग्राम्स आप देख सकते हैं न्यूक्लियस का, इसी Endoplasmic reticulam का डायग्राम है। और जैसा कि आप लोगों को पता है, हम काफ़ी सारे सेल ऑर्गन जो कि आपके एग्जामिनेशन पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है, आपके उनके बारे में जानना ज़रूरी है, वो सब मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। जैसे Endoplasmic reticulam हो जाता है, Golgi complex हो जाता है, Lysosome, माइटोकॉन्ड्रिया और जी ई आर एल सिस्टम, ये सब जो है सेल से रिलेटेड काफ़ी सारे टॉपिक्स मैं अपलोड कर चुका हूँ। आप चैनल के अंदर जाएंगे मिल जाएगा, या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ तक पहुँच जाएंगे। सो डोंट वरी, आज का हमारा जो टॉपिक है वो न्यूक्लियस है, जिसको हम कंप्लीट स्टडी करेंगे, एकदम डेप्थ में जाकर के इसको स्टडी करेंगे। तो नंबर फर्स्ट, हम इसकी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, जैसे इसकी डिस्कवरी किसने की थी, किस साइंटिस्ट ने इसको डिस्कवर किया था, और ऑक्यूरेंस कहाँ पर ये पाया जाता है, किन किन सेल्स में ये प्रेजेंट होता है, किन किन सेल्स में एब्सेंट होता है, इससे रिलेटेड एमसीक्यूज क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं।
अब हम देखेंगे जैसे सेल होता है, सेल में न्यूक्लियस की पोजीशन क्या है। तो आप देखेंगे कि जो न्यूक्लियस के जो सेल होता है उसके अंदर चाहे वो प्रोकैरियोटिक सेल हो, यूकैरियोटिक सेल हो, प्लांट या एनिमल सेल हो, इनमें आप देखेंगे न्यूक्लियस जो होता है वो वेरी करता रहता है पोजीशन में, नंबर में, साइज में, ठीक है, शेप में, ये सब इसमें वेरिएशन देखने को मिलेगा। किसी में इनकी संख्या ज़्यादा होती है तो किसी में कम होती है, लेकिन जनरली हम यूनिन्यूक्लिएट होता है, मतलब जो सेल होता है जनरली यूनिन्यूक्लिएट, ठीक है, मतलब सिर्फ एक सिंगल न्यूक्लियस पाया जाता है। लेकिन बहुत सारी ऐसी सेल्स हैं जिस पर ज़्यादा न्यूक्लियस पाए जाते हैं और किसी में कम न्यूक्लियस पाए जाते हैं, कोई किसी में न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, ठीक है। तो बहुत सारी ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि आपको बेसिकली नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नंबर फर्स्ट, डिस्कवरी। डिस्कवरी की थी रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में, ठीक है, 1831 में ऑर्किड सेल्स के अंदर रॉबर्ट ब्राउन ने इसको डिस्कवर किया था। ये पॉइंट नोट करना है। दूसरा पॉइंट है, जो न्यूक्लियस होता है इसको हम सेल का डायरेक्टर कहते हैं, ठीक है। मतलब ये जो है जितनी भी सेल्यूलर एक्टिविटीज़ हैं, जितना भी सेल्यूलर function होता है, इसको कौन डायरेक्ट करता है? न्यूक्लियस। और ये जो है कैसे पता चला, हैमरलिंग साइंटिस्ट ने एसिटाबुलेरिया एल्गी के ऊपर, इसकी दो स्पीसीज होती हैं जिसके ऊपर एक एक्सपेरिमेंट किया था और उस एक्सपेरिमेंट से ये प्रूफ हुआ कि जो न्यूक्लियस होता है वो सेल की जितनी भी एक्टिविटीज़ है उनको ये कंट्रोल करता है, साइटोप्लाज्म नहीं करता, ठीक है। इस बात का एक्सपेरिमेंट अभी हम बहुत ही डिटेल में उस एक्सपेरिमेंट को भी इसी वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा ताकि आप इजीली आप समझ पाएँ, ठीक है, क्योंकि बेसिक नॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद आप धीरे धीरे कॉम्प्लेक्स में जाते रहेंगे जैसे जैसे आपका लेवल इंक्रीज रहता है, होता रहेगा, ठीक है। सो उसके बाद देखिए ऑक्यूरेंस के अंदर हम देखेंगे, जैसे कि आप लोगों को पता चल गया है कि जो न्यूक्लियस होता है उसको हम सेल का डायरेक्टर कहते हैं, ठीक है। अभी इससे पहले हम माइटोकॉन्ड्रिया को सेल का पावर हाउस कहते हैं। तो हर एक सेल ऑर्गन अपने अपने एक डेफिनेट function के बेस पर फेमस है कि मेरा ये काम है, मेरा जो मेन काम है ये है। जैसे राइबोसोम है उसका मेन function क्या है? प्रोटीन का संश्लेषण करना। माइटोकॉन्ड्रिया का मेन function क्या है? एनर्जी प्रोड्यूस करना एटीपी के फॉर्म में। तो हर एक सेल ऑर्गन्स का अपना मेन काम होता है, ठीक है। इसका मेन काम क्या है? जित सेल की जितनी भी एक्टिविटीज़ है, सेलुलर एक्टिविटीज़ है, उनको कंट्रोल करना, करेक्ट। अब आती है बात ऑक्यूरेंस पर कि भाई इनका प्राप्ति स्थान सेल के अंदर ये कहाँ पर पाए जाते हैं। तो एक ट्रू न्यूक्लियस, अब यहाँ पर जो न्यूक्लियस होता है, अब किसी में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट है। अभी हम इसकी अल्ट्रा स्ट्रक्चर को देखेंगे तो बहुत डिटेल में जाएंगे, हम डेप्थ में जाकर के स्टडी करेंगे तो हमको पता चलेगा कि जो न्यूक्लियस है वो डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनल है। तो ये जो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल जो होती हैं, इन दोनों में न्यूक्लियस पाया जाता है, बट प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर ट्रू न्यूक्लियस एब्सेंट होता है और यूकैरियोटिक सेल के अंदर ट्रू न्यूक्लियस पाया जाता है। ट्रू और फॉल्स न्यूक्लियस से हमारा क्या मतलब है? देखिए जैसे ये ट्रू न्यूक्लियस होता है उसमें डेफिनेट न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पाई जाती है, जैसे कि आप देख रहे हैं डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड है, ठीक है।
और दूसरा इसमें लीनियर क्रोमोसोम है। तो मतलब ऐसे भी सेल हैं जिसके अंदर न्यूक्लियस, ऐसे भी न्यूक्लियस हैं जिसके अंदर मेम्ब्रेन एब्सेंट है, तो उसको हम बोल देते हैं। और भी बहुत सारी कुछ डिफरेंशिएशन है ट्रू न्यूक्लियस और फॉल्स न्यूक्लियस में, या प्रोकैरियोटिक के न्यूक्लियस और यूकैरियोटिक के न्यूक्लियस के अंदर बहुत सी डिफरेंशिएशन है जिसको हम डिस्कस कर लेंगे। तो अभी आपको इतना रखना है कि जो प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर न्यूक्लियस पाया जाता है वो मेम्ब्रेन लेस होता है, लेस डेवलप होता है, करेक्ट। और जो यूकैरियोटिक सेल के अंदर जैसे कि प्लांट सेल, एनिमल सेल, ये सब यूकैरियोटिक सेल के अंदर आते हैं, तो इनके अंदर जो न्यूक्लियस पाया जाता है वो एकदम वेल फिल्ड होता है, वेल डेवलप होता है, करेक्ट। सो अभी आपको एमसीक्यूज के लिए ये नोट करना है, इन प्रेजेंट ऑफ ओव्यूल। अब एग्जैक्ट एक्सेप्शनल केस ज़्यादा पूछा जाता है एमसीक्यूज में, ठीक है, या कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आप चाहे नीट की भी तैयारी कर लें तो उसमें, ठीक है, तो मतलब जितने भी मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन पेपर है उन, उन सभी के लिए जो एक्सेप्शनल केस होते हैं उनको आप अलग से स्टडी करके अलग से नोट कीजिएगा, ठीक है। जैसे एक्सेप्शनल केस है mature mammalian RBC, red blood corpuscle जो होता है मैच्योर मेमेलियन, उसके अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। और आपने पढ़ा होगा कॉम्प्लेक्स टिश्यू, अगर आपने टिश्यू सिस्टम पढ़ा होगा तो आपने पढ़ा होगा कॉम्प्लेक्स टिश्यू जैसे कि जाइलम एंड फ्लोएम। फ्लोएम के अंदर, फ्लोएम का एक एलिमेंट होता है शिव ट्यूब्स, इसके अंदर भी जो इसके अंदर जो सेल्स होती हैं उसके अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। दूसरा जो जाइलम होता है, जाइलम को के एलिमेंट देखेंगे उसके अंदर ट्रेकीड्स भी प्रेजेंट होता है, वेसल्स भी प्रेजेंट होती हैं, तो ट्रेकीड्स और वेसल्स के अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, ये पॉइंट आप नोट करेंगे। अब आता है पोजीशन। अब सेल के अंदर न्यूक्लियस का पोजीशन कहाँ कहाँ पर है, तो गाइज मैंने आपको बताया पोजीशन, नंबर, शेप, साइज, ये सब वेरी करते हैं, अलग अलग सेल में अलग अलग तरीके से वेरिएशन देखने को मिलेगा। तो पोजीशन जनरली हम क्या कर, क्या करते हैं, न्यूक्लियस को सेल के अंदर एकदम सेंटर में बनाते हैं, तो जनरली तो ये सेंटर में ही प्रेजेंट होता है, इसलिए हम बोलेंगे सेंट्रिक। बट कुछ ऐसी सेल्स हैं जैसे एडिपोसाइट्स, फैट सेल्स के अंदर जो एडिपोसाइट्स होती हैं उसमें आप देखेंगे न्यूक्लियस प्रीफेरी पर प्रेजेंट होता है, ठीक है। कुछ ऐसे हैं जहां पर बेसल, जो बेसल पार्ट होता है सेल का, उसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, जैसे कॉल्यूमनर सेल्स इसका एग्जाम्पल है। और मोस्ट प्लांट सेल्स में एक्स, एक्सेंट्रिक होता है, ठीक है, due to the large central vacuole, जो सेंट्रल वैक्यूल होता है एकदम लार्ज होने की वजह से वो एक्सेंट्रिक पोजीशन पर प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं न्यूक्लियस का नंबर कि भाई किसी भी सेल के अंदर न्यूक्लियस की कितनी संख्या हो सकती है। तो जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि जनरली हम क्या कहेंगे, मोनोन्यूक्लिएट, ठीक है, मतलब जनरली सेल के अंदर एक ही न्यूक्लियस पाया जाता है, ठीक है। Mostly the cell are monokaryotic, मतलब कैरियोटिक का मतलब ये होता है, कैरियोन मतलब न्यूक्लियस, ठीक है। सो मोनोकैरियोटिक का मतलब जनरली एक सेल पाया जाता है, but may be you a ने, ए ने, सॉरी, ए न्यूक्लिएट। ए न्यूक्लिएट का मतलब कुछ ऐसी भी सेल्स हैं जिसके अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, जैसे red blood corpuscles of mammals. दूसरा यूनिन्यूक्लिएट। और एक्सेप्शनल केस मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, यूनि ये सब जो है एन न्यूक्लिएट ही कहलाएंगे क्योंकि इनके अंदर जो है, एन न्यूक्लियस जो है वो एब्सेंट होता है। उसके बाद आता है यूनिन्यूक्लिएट, मतलब ऐसी सेल्स जिसके अंदर एक सिंगल न्यूक्लियस पाया जाता है उसको हम यूनिन्यूक्लिएट बोलते हैं। ऐसी सेल जिनके अंदर दो न्यूक्लियस पाया जाता है उसको हम बाई न्यूक्लिएट बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल पैरामीशियम, पैरामीशियम में मैंने आपको जब कॉन्जुगेशन पढ़ाया था या पैरामीशियम की स्ट्रक्चर मैंने आपको जब बताया तो उसके अंदर मैंने क्या बताया कि न्यूक्लियस दो तरह के होते हैं, एक होता है मैक्रो न्यूक्लियस, एक होता है माइक्रो न्यूक्लियस। माइक्रो न्यूक्लियस को हम स्मॉल न्यूक्लियस बोलते हैं, मैक्रो न्यूक्लियस को हम बड़ा वाला न्यूक्लियस, जैसे कि जो बड़ा वाला न्यूक्लियस जो होता है मैक्रो न्यूक्लियस, वो वो जो पैरामीशियम के अंदर जितनी भी मेटाबॉलिक एक्टिविटी है उसको कंट्रोल कर रहा था, जबकि जो माइक्रो न्यूक्लियस था वो जेनेटिक करेक्टर को, उसके जो जेनेटिक लक्षण है, ठीक है, उसको वो उसको कंट्रोल कर रहा था। तो दो तरह के न्यूक्लियस अगर एक ही सेल में प्रेजेंट है तो उसको हम बोलेंगे बाई न्यूक्लिएट, और बाई न्यूक्लिएट का एग्जाम्पल है सबसे अच्छा पैरामीशियम। उसके बाद आता है मल्टी न्यूक्लिएट। अब ऐसी भी सेल्स हैं जिसके अंदर मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन पाई जाती है, मतलब बहुत सारे न्यूक्लियस एक ही सेल के अंदर काफ़ी सारे न्यूक्लियस। जैसे फॉर एग्जांपल ओपेलाइना, ओपेलाइना के अंदर एक, एक ऐसा प्रोटोजो है जिसके अंदर मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन पाई जाती है, मतलब या पॉली न्यूक्लिएट भी बोल देते हैं, मतलब पॉली मतलब बहुत सारे, ठीक है, मल्टी मतलब बहुत सारे। तो ज़्यादा एक ही सेल के अंदर अगर बहुत सारे न्यूक्लियस पाए जाते हो तो आप कहेंगे ये मल्टी न्यूक्लिएट है, ठीक है। और भी इसके एग्जाम्पल ऐसे voluntary muscles of fibre, muscle fibres के अंदर भी, ठीक है। अब जैसे कुछ सेल्स होती हैं मल्टी न्यूक्लिएट, जैसे फॉर एग्जांपल हम फंगल हाइपी, जब मैंने आपको फंजाई का करेक्टर बताया था तो उसमें मैंने आपको क्या बताया कि जो फंगल हाइपी है, किसी किसी फंगल हाइपी को मैं कह रहा था सीनोसिटिक होता है। सीनोसिटिक का मतलब यही है कि अगर एक ही सेल के अंदर बहुत सारे जो मतलब एक अलग अलग टर्म्स दे दिए गए हैं, प्लांट के लिए अलग टर्म्स दे दिया गया है कि एक ही सेल के अंदर अगर जैसे फंगल हाइपी है उसके अंदर जो है मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन पाई जाती है, एक से ज़्यादा न्यूक्लियस है तो उसको हम सीनोसिटिक बोल देते हैं। दूसरा होता है सिनिंशियल, ये एनिमल सेल के लिए टर्म यूज़ हुआ है, ठीक है। कोई ऐसा स्ट्रिक्ट रूल नहीं है कि आप यही यूज़ करोगे, बट ये जो है एक तरीके से एनिमल के लिए अलग और प्लांट के लिए अलग यूज़ किया गया है। सिनिस्ट्रियल जैसे एनिमल के अंदर ये जैसे for example epidermal cell of Ascaris, Ascaris का जो एपिडर्मल सेल है उसके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस पाए जाते हैं, मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन पाई जाती है, तो उसको हम सिनिशियल बोल देते हैं। अब आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि कैसे एक ही सेल के अंदर मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन कैसे हो गई। तो देखो रीज़न क्या है, मैं आपको बताता हूँ। जब सेल डिवाइड होता है, जब सेल डिवाइड होता है तो उसमें सबसे पहला क्या होता है, न्यूक्लियस का डिवीज़न, जिसको हम क्या बोलते हैं, कैरियोकाइनेसिस। कैरियो मतलब न्यूक्लियस और काइनेसिस का मतलब डिवीज़न। तो सबसे पहले न्यूक्लियस का डिवीज़न होता है, फिर उसके बाद होता है साइटोप्लाज्म का डिवीज़न। मतलब साइटोप्लाज्म मतलब जैसे कि जो एक आप देखेंगे किसी भी सेल के अंदर तो ये तो सेंटर में न्यूक्लियस है और इसके अंदर जो लिक्विड भरा हुआ है उसको हम साइटोप्लाज्म बोलेंगे। सबसे पहले होगा कैरियोकाइनेसिस मतलब न्यूक्लियस का डिवीज़न, उसके बाद साइटोप्लाज्म का डिवीज़न होगा जिसको हम बोलते हैं साइटोकाइनेसिस। तो साइटोकाइनेसिस के थ्रू जो है सेल डिवाइड हो जाती है और न्यूक्लियस और कैरियोकाइनेसिस के थ्रू न्यूक्लियस डिवाइड होता है। तो पहले होता है कैरियोकाइनेसिस। अगर सपोज करो किसी सेल में, जैसे ये सेल है अगर इसमें सबसे पहले कैरियोकाइनेसिस होता है, मतलब न्यूक्लियस डिवीजन होता है, तो न्यूक्लियस डिवाइड होकर के एक से दो हो गए। अब सोचो इसके बाद अगर कैरियोकाइनेसिस का, सॉरी साइटोकाइनेसिस का प्रोसीजर ना हो, मतलब कैरियोकाइनेसिस तो हो गया, न्यूक्लियस तो डिवाइड हो गया, लेकिन सेल डिवाइड ना हो, साइटोकाइनेसिस ना हो, तो इस कंडीशन में ये जो न्यूक्लियस है फर्दर फिर दोबारा से जो है डिवाइड करेगा, फिर से कैरियोकाइनेसिस होगा, तो ये एक से चार हो जाएंगी, तो एक ही सेल के अंदर चार न्यूक्लियस हो गया, तो इस कंडीशन को क्या कहेंगे, मल्टी न्यूक्लिएट, ठीक है। तो इस कंडीशन से ही जो है मल्टी न्यूक्लिएट और यूनी न्यूक्लिएट की जो कंडीशन है वो आती है, ठीक है। एक ही सेल के अंदर मल्टी न्यूक्लिएट ऐसे ही बनता है। अब हमारा टॉपिक आता है शेप। जैसे कि हमने नंबर को भी डिस्कस कर लिया है, अब हम देखते हैं न्यूक्लियस का शेप कैसा कैसा हो सकता है। तो ये भी वेरिएशन शो करता है। जनरली स्फेरिकल होगा। जनरली हम क्या करते हैं, न्यूक्लियस को जो है स्फेरिकल बनाते हैं, गोलाकार बनाते हैं, जैसे for example cuboidal cells, cuboidal germ cells के अंदर। और इसके बाद ये ओवल शेप का भी होता है, जैसे फॉर एग्जांपल इंटेस्टाइन की जो कॉल्यूमनर सेल्स होती हैं उसके अंदर न्यूक्लियस जो होता है वो ओवल शेप का होता है। उसके बाद discoidal flat cells of endothelium, endothelium की जो फ्लैट सेल्स होती हैं उसमें डिस्कोइडल शेप में होता है न्यूक्लियस। किडनी शेप, जैसे for example mega nucleus of paramecium, paramecium के अंदर जो मेगा न्यूक्लियस मैंने आपको बताया बनाया था, वो बताया था एकदम किडनी की तरह होता है, ठीक है। जो बड़ा सा जो न्यूक्लियस था, वो जो बड़े वाला न्यूक्लियस था, मैक्रो न्यूक्लियस था, वो सब जो, जो है उसका शेप कैसा था, किडनी शेप, तो किडनी शेप का भी हो सकता है। हॉर्स शू शेप, जैसे आपने देखा है, जैसे ये हॉर्स है, हॉर्स के अंदर नीचे जो, जो पैर होता है हॉर्स, हॉर्स के नीचे, उसमें एक इस तरह के डिजाइन यू शेप का एक तरह से होता है, तो इस शेप का भी न्यूक्लियस पाया जाता है। For example mega nucleus of Vorticella. Bilobed condition में भी मिलता है, न्यूक्लियस जो होता है वो बाइलोब्ड शेप में भी मिलता है, जैसे फॉर एग्जांपल एसिडोफिल्स। तो जनरली क्या होता है, depend upon the shape of the cell, जो सेल की शेप है उसी पर ये डिपेंड करता है, ठीक है, कि सेल जनरली जो, जो सेल की शेप होती है, न्यूक्लियस जो होता है वो किस शेप का होगा, ये डिपेंड करता है कि सेल के शेप क्या है, ठीक है। अब हम बात करते हैं साइज के बारे में, न्यूक्लियस का साइज। तो देखिए दोस्तों, न्यूक्लियस का जो साइज होता है it is also very wide in depend upon, ये जो है ये जो है ऑल्सो वेरी करता है, जैसे मैंने आपको बताया पोजीशन भी वेरिएशन शो करता है, नंबर ऑफ न्यूक्लियस का जो नंबर है वो उसमें भी वेरिएशन देखने को मिला, शेप में भी वेरिएशन देखने को मिला, तो साइज में भी वेरिएशन देखने को मिलता है। It is also very varies widely depend upon, ये भी डिपेंड करता है किस पर, एक तो एक है Nucleocytoplasmic index, ये आपको बीएससी में ही देखने को मिलेगा Nucleocytoplasmic index, और दूसरा है directly proportional to the number of chromosomes. अगर किसी न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम्स का नंबर अगर ज़्यादा है तो उसका जो शेप होगा वो उस, वो ज़्यादा हो, उसका जो साइज होगा वो ज़्यादा हो जाएगा। तो मतलब ये डिपेंड करता है, अगर सपोज करो क्रोमोसोम्स की संख्या ज़्यादा है तो साइज अपने आप ज़्यादा हो जाएगा न्यूक्लियस का। तो ये इसके ऊपर भी दो, दो, दो ऐसे फैक्ट हैं जिसके ऊपर ये डिपेंड करता है। अब ये जो Nucleocytoplasmic index है, ये आप देखेंगे इसको एक इसका मैथमेटिकल कंसेप्ट भी, भी दिया गया है। जैसे सेल हो, जैसे सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है उसका एक अपना अलग से एक निश्चित शेप है, एक आकार है, ठीक है, वो एक अलग तरीके से उसके अंदर एडजस्ट हुआ है न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म के अंदर। तो इन दोनों का जो समानुपात है उसी से हम निकालते हैं। जैसे ये एनपी यहाँ पर शो कर रहा है Nucleocytoplasmic index को, और वी एन एक संख्या है, ठीक है, वी जो है, वी एन जो है वो न्यूक्लियर वॉल्यूम को शो कर रहा है, और वी सी जो है ये वॉल्यूम ऑफ सेल, ये सेल के वॉल्यूम को शो कर रहा है। तो इसको इससे माइनस करके जो है इस तरीके से निकाला जा सकता है। तो इसको हम बोलते हैं Nucleocytoplasmic index. साइटोप्लाज्म के अंदर जो न्यूक्लियस का एक अलग से समानुपात, इन दोनों के बीच एक समानुपात होता है जिससे हम इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो दो चीज़ें जो साइज होती हैं वो दो चीज़ों पर वेरी कर सकती हैं, जो कि मैंने आपको बताया। अब यहाँ पर अगर इस, इसकी स्ट्रक्चर को देखें, देखें अभी हम अभी इसकी अल्ट्रा स्ट्रक्चर को मैं आपको बताने वाला हूँ। हालांकि ये सब सारा बेसिक इन्फॉर्मेशन था, लेकिन अभी अब इसके अगर हम इसकी अल्ट्रा स्ट्रक्चर को डिस्कस करें, जैसे ये न्यूक्लियस है, ठीक है। अब न्यूक्लियस की स्ट्रक्चर में आप सबसे पहले आप क्या देखते हो, न्यूक्लियर एनवलप। न्यूक्लियर एनवलप में आप क्या देखते हैं, इसमें दो तरह की मेम्ब्रेन है, एक आउटर मेम्ब्रेन है और एक इनर मेम्ब्रेन है। और इन आउटर और इनर मेम्ब्रेन के बीच ये जो स्पेस आपको दिखाई दे रहा है, खाली स्पेस, इसको हम बोलते हैं पेरी न्यूक्लियर स्पेस, ठीक है। तो ये तीनों मिलकर के क्या बना रहे हैं, न्यूक्लियर एनवलप। अब आप देखेंगे न्यूक्लियर एनवलप के बीच बीच में कुछ पोर भी पाए जा रहे हैं, कुछ जगह है, ठीक है, जहां से मटेरियल का ट्रांसपोर्ट होता है। साइटोप्लाज्म का कनेक्शन किससे होता है, न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है। न्यूक्लियोप्लाज्म जो कि न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट है, जो पूरा का पूरा जो लिक्विड प्रेजेंट है इसके अंदर, जो भी प्लाज्मा प्रेजेंट होगा उसको हम न्यूक्लियोप्लाज्म बोलते हैं। तो न्यूक्लियोप्लाज्म का कनेक्शन साइटोप्लाज्म से कैसे होता है, कैसे इनके बीच मटेरियल का ट्रांसपोर्ट होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल न्यूक्लियोलस है, न्यूक्लियोलस जो है मैसेंजर आरएनए बनाता है या राइबोसोमल का आरएनए का सिंथेसिस करता है, तो वो कैसे यहाँ से इसके अंदर से जाएगा, ठीक है, इसी ये जो पोर होता है इसी के थ्रू जो है बाहर जाता है, ठीक है। अब सपोज, अभी एक और कंडीशन मैं आपको बताता हूं ताकि आपको थोड़ा इंटरेस्टिंग लगे। देखिए ये जो सेंटर में न्यूक्लियोलस है, हालांकि स्ट्रक्चर तो आपने देख ही लिया है, आपको पहले से ही पता होगा, ट्वेल्थ में भी आपने पढ़ा होगा इसके बारे में। ये ये क्रोमेटिन होती है जो आगे चल आगे चलकर कंडेंस होकर के जब सेल डिवाइड होती है उस समय ये क्रोमोसोम में कन्वर्ट हो जाती है, एकदम कंडेंस हो जाती है। ये न्यूक्लियोप्लाज्म है, इसके अंदर ये न्यूक्लियोलस है, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, और ये अटैचिड यहाँ पर Endoplasmic reticulum है। Endoplasmic reticulum को फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, rough endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum पर राइबोसोम पाए जाते हैं, ठीक है, और जो स्मूथ Endoplasmic reticulum है उस पर जो है राइबोसोम एब्सेंट होता है, ठीक है। और इन दोनों का अलग अलग function होता है। रफ Endoplasmic reticulum का function होता है कि वो प्रोटीन का संश्लेषण करे, स्मूथ Endoplasmic reticulum का function होता है कि वो जो है कोलेस्ट्रॉल या फिर लिपिड का संश्लेषण करे, ठीक है, सिंथेसिस करे। तो ये जो है Endoplasmic reticulum के बारे में डिटेल अगर आपको चाहिए तो आप चैनल के अंदर जाकर देख सकते हैं। हालांकि अब हम यहाँ पर न्यूक्लियस के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो देखो न्यूक्लियस के अंदर ये जो न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होता है, ये जो एकदम डेंस स्ट्रक्चर आपको गोलाकार स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, ये यहाँ पर इसको थोड़ा यहाँ से मैंने डिटेल में बना दिया है, इसका यही डायग्राम यहाँ पर पे है। ये मेम्ब्रेन लेस होती है। अभी आपको लग रहा होगा कि इस पर भी मेम्ब्रेन पाया जाता है, बट नहीं, इस पर ये मेम्ब्रेन लेस होती है, ठीक है। लगता है जरूर कि हाँ इस पर भी मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी, बट ये मेम्ब्रेन लेस होता है, ठीक है। इसके अंदर भी आप देखेंगे ये आरएनए फाइब्रिल्स है, ये नॉन क्रिस्टलाइन पार्ट होता है और ये क्रोमेटिन पार्ट होता है, ठीक है, और ये ग्रेनुलर पार्ट भी उसके अंदर होता है। तो इसकी भी अपना एक कंपोजिशन है, इसका भी अपना एक अलग स्ट्रक्चर है, मेम्ब्रेन लेस होता है। बट गाइस एक और पॉइंट आपको बता देता हूँ ताकि आप उसको नोट कर लीजिए। जैसे ये सेंटर में न्यूक्लियोलस है, न्यूक्लियोलस का function होता है ये राइबोसोमल आरएनए का सिंथेसिस करता है। अब सपोज, या फिर मैसेंजर आरएनए का सिंथेसिस करता है। सपोज करो अब यहाँ से इस nuclear pore के थ्रू जो है ये राइबोसोमल आरएनए या मैसेंजर आरएनए जो है साइटोप्लाज्म में चला गया, ठीक है। अब यहाँ पर ये राइबोसोम का भी संश्लेषण करता है, तो राइबोसोम भी यहाँ बाहर चला गया। अब राइबोसोम का मैं के अंदर मैंने जब डिस्कस किया था, राइबोसोम को भी मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, जिसके अंदर मैंने आपको प्रोटीन संश्लेषण का मेथड भी बताया था कि कैसे राइबोसोम से प्रोटीन का संश्लेषण होता है। तो साइटोप्लाज्म के अंदर प्रोटीन का संश्लेषण होता है, ठीक है। तो मैसेंजर आरएनए की जरूरत पड़ेगी, मैसेंजर आरएनए कहाँ से निकल कर आएगा, न्यूक्लियोलस से। तो अब सपोज करो कि उस मैसेंजर आरएनए से प्रोटीन साइटोप्लाज्म में बन चुका है, अब उस प्रोटीन की ज़रूरत है न्यूक्लियस को वापस, तो वो जो है इसी पोर के थ्रू आएगा, मतलब इसी पोर के थ्रू मैसेंजर आरएनए बाहर गया, प्रोटीन बनाया और इसी पोर के थ्रू प्रोटीन एंडर अंदर एंटर किया। तो ये क्या कर रहा है, डायरेक्ट कर रहा है, ठीक है। मैसेंजर आरएनए प्रोटीन को डायरेक्शनल दे रहा है, मतलब ये जो पोर होता है ये जरूरी नहीं है कि सिर्फ इससे बाहर ही जाए कोई मटेरियल, अंदर भी मटेरियल आ सकता है साइटोप्लाज्म के अंदर से भी, ठीक है। जो साइटोप्लाज्म होता है बाहर सराउंडिंग में, वो इस पोर के थ्रू आ सकता है। अभी आप इस पोर को सोच रहे होंगे एक हल्का सा छेद है, एक पोर है, ठीक है, लेकिन अब इस पोर की जब स्ट्रक्चर को मैं आपको दिखाऊंगा तो आपको हैरानी होगी कि इसके ऊपर अलग-अलग कई सारे मॉडल्स दिए गए हैं। अगर एमएससी की कुछ बुक्स में आप देखेंगे बहुत सारे इसके अलग-अलग मॉडल्स दिए गए हैं जो कि आपको बता, बताता है कि कैसे ये रेगुलेट करता है, करेक्ट। तो अभी आप इसको फटाफट नोट करें।
चलिए दोस्तों, हेडिंग डालेंगे Hammerling experiment. Hammerling experiment काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट है, इसीलिए मैं इस वीडियो के अंदर आपको बता रहा हूँ। ये एक्सपेरिमेंट आपको ये प्रूफ करेगा कि जो न्यूक्लियस होता है वो सेल की सभी एक्टिविटी, सेल, सेल के जितना भी सेल्यूलर function है उसको कंट्रोल करता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और ये आपको काफ़ी कुछ समझाएगा। एक्सपेरिमेंट करने का देखो तरीका क्या है, एक आपको पॉइंट ऑफ व्यू देगा, एक क्लू देगा कि कैसे एक्सपेरिमेंट होता है। देखिए, हैमरलिंग एक साइंटिस्ट हैं, उन्होंने एसिटाबुलेरिया की दो स्पीसीज, मतलब एसिटाबुलेरिया क्या है, एक एल्गी है, ठीक है, लेकिन इसकी दो स्पीसीज पर अध्ययन किया, इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। क्या एक्सपेरिमेंट किया वो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूँ, और कैसे इन्होंने प्रूफ किया कि साइटोप्लाज्म नहीं न्यूक्लियस कंट्रोल करता है कंप्लीट सेल की एक्टिविटी को, करेक्ट। तो आइए देखते हैं। नंबर फर्स्ट, आपको जो जो मैं पॉइंट बताता रहूँगा, एक्टिव होकर के कोई देखो आसपास कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए आपके, बिल्कुल एक्टिव होकर के इस एक्सपेरिमेंट पर ध्यान दो। ये है एसिटाबुलेरिया क्रेनुलेटा, ये जो एल्गी है ये एसिटाबुलेरिया एल्गी की क्रेनुलेटा स्पीसीज है। ये है एसिटाबुलेरिया एल्गी की मेडिटेरेनी स्पीसीज, ठीक है। तो दो स्पीसीज के बीच हुआ था ये एक्सपेरिमेंट। अब यहाँ पर आप जब आप इसकी एसिटाबुलेरिया क्रेनुलेटा की अगर आप बॉडी को देखें तो ये यूनिन्यूक्लिएट है। यूनिन्यूक्लिएट का मतलब इसमें सिंगल न्यूक्लियस प्रेजेंट है, और इसकी बॉडी की स्ट्रक्चर को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, कैप, स्टॉक एंड राइजोइड्स। ये ऊपर की तरफ कैप है और बीच में स्टॉक है और नीचे की तरफ राइजोइड्स है, और उस राइजोइड्स के अंदर जो मैंने रेड कलर का स्पॉट दिखाई दे रहा है आपको, वो है न्यूक्लियस। अब इसी की बॉडी की को भी ध्यान से देखें तो ये भी कैप, स्टॉक एंड राइजोइड्स में डिवाइड है। इन दोनों में मेजर डिफरेंस क्या है, इनका कैप, इसका कैप आप देखेंगे अलग है, इसका कैप अलग है। इस एक्सपेरिमेंट की मेन वजह यही बनी आकर के, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला एक्सपेरिमेंट उन्होंने क्या किया, क्योंकि एकदम से बड़ा एक्सपेरिमेंट नहीं होता, एकदम से पहले ध्यान से देखा जाता है, कुछ हमें क्लू मिलते हैं उसके बेस पर हम एक्सपेरिमेंट करते हैं। जैसे इस ये जो एसिटाबुलेरिया क्रेनुलेटा है या कोई भी स्पीसीज है, उन्होंने सबसे पहले क्या किया, इसके कैप को कट कर दिया। कैप को और राइजोइड, जो राइजोइड और स्टॉक अलग हो गए और कैप अलग हो गया। उन्होंने देखा कुछ समय के बाद ये जो इस, इसका राइजोइड्स वाला पार्ट है, ठीक है, जिसके अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट है, वो रीजनरेशन प्रोसेस के थ्रू दोबारा से एक नई एसिटाबुलेरिया एल्गी का मतलब कैप बना लेता है। मतलब देखिए यहाँ पर इसको जैसे ही कटिंग किया, इसका जो कैप वाला भाग है वो दोबारा से कैप बना लेता है। मतलब ये जिसका जो राइजोइडल वाला भाग, जो नीचे वाला पार्ट है जिसको हम राइजोइडल या स्टॉक वाला भाग कहते हैं, जिसके अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट है, वो रीजनरेशन के थ्रू दोबारा से कैप का निर्माण कर लेता है। लेकिन वहीं पर इन्होंने देखा जो कैप वाला भाग है ये भी तो एक पार्ट है इस एल्गी का, लेकिन ये दोबारा से इसका जो राइजोइडल और स्टॉक वाला पार्ट नहीं बनाता।
अब यहीं से एक क्लू मिला कि ज़रूर इसके राइजोइड वाले पार्ट में कुछ ऐसा, कुछ ऐसी चीज़ है, मतलब कुछ ऐसा है जो कि इस दोबारा से इसका निर्माण कर लेता है, जो कि पूरी सेल्यूलर एक्टिविटी को कंट्रोल कर रहा है। यहीं पर एक निष्कर्ष निकला था। रीजनरेशन क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको कई बार बताया हुआ है, जैसे छिपकली है, छिपकली की आप पूंछ को काट देते हो तो कुछ कुछ देर बाद आपने देखा होगा, या छिपकली की ज़रूरी नहीं कि आप काटो, उसका एक्सीडेंट किसी भी तरह से भी उस छिपकली का जो पूंछ होता है वो टूट जाता है या कट जाता है किसी वजह से, तो वो दोबारा से रीजनरेट करके उसकी पूंछ वापस आ जाती है। ठीक है, वो रीजनरेशन प्रोसेस, सेल दोबारा से डिवाइड हो करके दोबारा से एक मल्टी सेल्यूलर दोबारा से एक पूंछ वापस आ जाती है। ठीक यही प्रोसीजर रीजनरेशन का यहाँ पर हुआ। वही एक्सपेरिमेंट उन्होंने दूसरी स्पीसीज पर भी किया, दूसरी स्पीसीज पर भी उन्होंने उसके कटिंग किया, उसका कैप जो है अलग किया, स्टॉक और राइजोइड्स को अलग कर दिया। तो उन्होंने देखा कि जिसका जो कैप है वो तो वहाँ पर दोबारा से रीजनरेशन नहीं कर, रीजनरेट करके दोबारा से अपना स्टॉक का निर्माण या फिर राइजोइड्स का निर्माण नहीं कर पाती, लेकिन ये जो स्टॉक है और राइजोइड है ये आपस में मिल करके एक नए कैप का निर्माण कर लेते हैं। तो दोनों में एक्सपेरिमेंट एकदम सक्सेसफुल रहा और एक ही निष्कर्ष निकला दोनों में, क्या कि ये जो हमारे पास स्टॉक है या राइजोइड्स है, इस जिसके अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट है, इसके अंदर कुछ ऐसा है जिसकी वजह से ये कैप बन रहा है, कोई ऐसा पदार्थ है जो कि इस पूरे कैप को जो है मतलब पूरी सेल की एक्टिविटी को कंट्रोल कर रहा है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब इन्होंने मेन एक्सपेरिमेंट इन तीन या चार वाले भाग में किया। अब इन्होंने देखो क्या किया, इस बार इन्होंने लिया जो एसिटाबुलेरिया क्रेन्युलेटा एल्गी का जो राइजोइड वाला पार्ट है, ये वाला जो भाग है, इसको इन्होंने अटैच कर दिया। इसके जो एसिटाबुलेरिया मेडिटेरेनी जो दूसरी स्पीसीज है उसके स्टॉक को इससे अटैच कर दिया। इसको बोला जाता है ग्राफ्टिंग प्रोसेस, ग्राफ्टिंग प्रोसेस, कलम करना। ठीक है, कलम करके इन्होंने इसके ऊपर अटैच कर दिया। तो आपने क्या देखा कि इस समय इसमें आप क्या देख पा रहे हैं, कलर डिफ्रेंशिएशन की वजह से आप इजीली समझ पा रहे होंगे कि ये जो नीचे वाला भाग है ये क्रेन्युलेटा स्पीसीज का राइजोइड्स, राइजोइडल वाला पार्ट है और ये ऊपर वाला जो स्टॉक है, ठीक है, ये मेडिटेरेनी स्पीसीज का स्टॉक है। तो अब इन्होंने क्या देखा, जब इसको ग्राफ्ट करके अटैच कर दिया कि जो कैप बनी वो कैप एसिटाबुलेरिया क्रेनुलेटा के स्पीसीज की बनी, ना कि अब यहाँ पर स्टॉक इसका लगाया हुआ है हमने दूसरी स्पीसीज का। तो इन्होंने क्या देखा कि जो स्टॉक वाले भाग में ना तो न्यूक्लियस प्रेजेंट था, सिर्फ साइटोप्लाज्म प्रेजेंट था। तो इसीलिए उन्होंने प्रूफ किया कि all activities of cell, nucleus जो होता है वो कंट्रोल करता है सभी एक्टिविटीज़, सेल की सभी एक्टिविटीज़ को, नॉट साइटोप्लाज्म. अगर साइटोप्लाज्म कंट्रोल करता तो यहाँ पर जो हमने यहाँ पर ये जो स्टॉक वाला रीज़न लिया है, स्टॉक वाले रीज़न की वजह से इस तरह का कैप बनता, ना कि इस तरह का। ठीक है, अब इन्होंने फिर उसके बाद ये इस चीज़ से अब इतना ज़रूर प्रूफ हो गया कि न्यूक्लियस जो होता है वही कंट्रोल करता है। अब इन्होंने एक और एक्सपेरिमेंट कर डाला यहीं पर, वो भी मैं आपको बताता हूँ। इन्होंने इस बार क्या किया, स्टॉक किसका लिया इन्होंने, स्टॉक लिया एसिटाबुलेरिया मेडिटेरेनी, या किसी का भी स्टॉक आप ले सकते हैं, किसी का भी स्टॉक उन्होंने ले लिया, यहाँ पर लिया। अब इन्होंने जो राइजोइडल लिया वो दोनों पार्ट का ले लिया, मतलब दोनों स्पीसीज का जो राइजोइडल वाला पार्ट है जिसके अंदर दो न्यूक्लियस है। अब यहाँ पर एक स्टॉक पर दो न्यूक्लियस है, मतलब अब यहाँ पर दो न्यूक्लियस कंट्रोल करेंगे सेल की एक्टिविटी को। तो इस बार उन्होंने जो कैप का निर्माण देखा उन दोनों के मध्य का था, मतलब इस कैप के जो लक्षण थे, कुछ करेक्टर थे या मॉर्फोलॉजी थी, इन दोनों के बीच की थी। कुछ मॉर्फोलॉजी इस वाले स्पीसीज की थी, कुछ मॉर्फोलॉजी इस वाले स्पीसीज की थी। तो इस बार जो कैप बना इन दोनों से डिफरेंट बना, तो क्योंकि इस बार दोनों तरह के न्यूक्लियस काम कर रहे थे, तो ये बात प्रूफ करती है। एक बार फिर से मैं आपको बताता हूँ, nucleus control all activities of cell, not cytoplasm. Cytoplasm control नहीं करता, ये एक्सपेरिमेंट प्रूफ करता है। ये एक्सपेरिमेंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने आपको बताया, इसको फटाफट आप नोट करें। प्यारे दोस्तों, हेडिंग डालेंगे अल्ट्रा स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस। अब हम यहाँ पर न्यूक्लियस के अल्ट्रा स्ट्रक्चर को स्टडी करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर डायग्राम में देख रहे हैं, ये है Endoplasmic reticulam और ये है न्यूक्लियस। और न्यूक्लियस कहाँ पर प्रेजेंट है, हम मान लेते हैं सेल के सेंटर में एकदम, ठीक है। तो सेल के बाहर की तरफ, इस न्यूक्लियस से बाहर की तरफ आपको क्या दिखाई देगा, साइटोप्लाज्म होगा, ऑब्वियसली साइटोप्लाज्म। तो सो यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं, यहाँ पर है साइटोप्लाज्म और ये है न्यूक्लियोप्लाज्म। न्यूक्लियस के अंदर क्या है, न्यूक्लियोप्लाज्म है। तो इन दोनों प्लाज्म को सेपरेट करने वाली बीच में एक मेम्ब्रेन होती है, ठीक है जी, वो डबल मेम्ब्रेन होती है जिसको हम बोलते हैं न्यूक्लियर एनवलप या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है। अब ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, आप देखेंगे ये जो है दो मेम्ब्रेन है, डबल मेम्ब्रेन है, बाहर एक, एक मेम्ब्रेन बाहर की तरफ है, एक मेम्ब्रेन अंदर की तरफ है। बाहर वाली जो मेम्ब्रेन है उसको हम बोलेंगे आउटर मेम्ब्रेन, इनर जो अंदर की तरफ मेम्ब्रेन है उसको हम बोलेंगे इनर मेम्ब्रेन। और इन दोनों मेम्ब्रेन के बीच एक स्पेस है जिसको हम बोलते हैं पेरी न्यूक्लियर स्पेस, ठीक है। और, और इसके अलावा और, और कौन सी स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रही है सेंटर में, यहाँ पर देखेंगे कि न्यूक्लियोलस भी प्रेजेंट है, क्रोमेटिन भी प्रेजेंट है, और इस न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर काफ़ी सारा मटेरियल, प्रोटीन, आरएनए या फिर बाईवैलेंट आयन भी प्रेजेंट होते हैं, एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं। तो न्यूक्लियोप्लाज्म का कंपोजिशन में वो हम देख लेंगे, ठीक है। तो अभी तक आपने इतना स्ट्रक्चर देखा कि न्यूक्लियस के अंदर इतना स्ट्रक्चर पाया जाता है, ठीक है। सो जनरली अगर आप इंटरफेस में जब इंटरफेस में अगर आप देखेंगे, सेल डिवीजन के इंटरफेस में, तो न्यूक्लियस को जब आप देखेंगे तो वो फोर पार्ट में आपको दिखाई देगा, डिवाइड होगा, ठीक है। Number first nuclear membrane, nucleoplasm, chromatin and nucleolus. अब हम यहाँ पर सब एकदम डेप्थ में स्टडी करेंगे, जैसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है तो इसको अच्छे से स्टडी करेंगे, फिर न्यूक्लियोप्लाज्म को स्टडी करेंगे, फिर क्रोमेटिन को और फिर न्यूक्लियोलस को, फिर उसके बाद function होगा, ठीक है। न्यूक्लियस का function क्या है फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे। सो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को अगर आप ध्यान से देखें ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं ये मॉडल्स हैं जो कि आपको समझाएंगे, क्योंकि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में आपको पोर भी दिखाई दे रहे हैं जिससे मटेरियल का ट्रांसपोर्ट होता है। सपोज करो भाई जो न्यूक्लियोलस है उससे राइबोसोम बना, राइबोसोमल आरएनए बना, ठीक है। अब ये जो है इसी पोर के थ्रू जो है साइटोप्लाज्म में जाता है। अब सपोज करो एक साइटोप्लाज्म में प्रोटीन पड़ा हुआ है और लेकिन ज़रूरत है न्यूक्लियोप्लाज्म को, तो वो प्रोटीन इसी पोर के थ्रू अंदर आता है। तो ये जो पोर है, ये पोर जो है ट्रांसपोर्ट का काम कर रहा है, जिसके थ्रू जो है साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म इन दोनों के बीच जो मटेरियल है उनका आपस में ट्रांसपोर्टेशन हो जाए, ठीक है। जो जो ज़रूरत है साइटोप्लाज्म को वो न्यूक्लियोप्लाज्म उसको इस पोर के थ्रू दे देता है और इसी पोर के थ्रू साइटोप्लाज्म न्यूक्लियोप्लाज्म को दे देता है। तो इस तरह से इनके बीच मटेरियल का ट्रांसपोर्ट होता है इस nuclear pore. अब ये जो nuclear pore है इसको अगर हम बिल्कुल डिटेल में स्टडी करें तो हमको ये पता चलेगा कि ये एक जो है एक तरीके से इसके अंदर रिंग प्रेजेंट होती है जो रेगुलेट करती है मटेरियल को कि कौन सा मटेरियल आएगा कौन सा मटेरियल जाएगा, ठीक है। और इसके ऊपर अलग-अलग साइंटिस्ट ने अपना एक मॉडल दिया हुआ है। जैसे ये दो इंपॉर्टेंट मॉडल्स हैं जिसको हम थोड़ा स्टडी करके देखेंगे, ठीक है। सो देखते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बारे में। जब आप इंटरफेस में देखते हैं न्यूक्लियाई जो ये न्यूक्लियाई के चारों तरफ जो है सराउंडेड रहती है मेम्ब्रेन, जिसको हम बोलते हैं कैरियोथिका, ठीक है। कैरियो मतलब न्यूक्लियस, थिका मतलब एक तरीके से मेम्ब्रेन। सो ये जो कैरियोथिका है, जो मेम्ब्रेन है या न्यूक्लियर एनवेलप है, इसको हम कैरियोथिका भी बोलते हैं। और ये टू लेयर्ड होती है, एक आउटर लेयर होती है और एक इनर लेयर। वही बात है, एक आउटर मेम्ब्रेन होती है और एक इनर मेम्ब्रेन होती है, और इन दोनों मेम्ब्रेन के बीच एक स्पेस होता है जिसको हम बोलते हैं पेली, पेरी न्यूक्लियर स्पेस या फिर पेरी न्यूक्लियर सिस्टर्नी, करेक्ट। अब ये जो स्पेस है ये लगभग 100 से 700 तक चौड़ा होता है, 100 से 700 एंगस्ट्रॉन्ग तक जो है ये वाइड होता है, चौड़ा होता है। और जनरली आप कहेंगे 200 एंगस्ट्रॉन्ग, ठीक है। एक होता है मध्य का बीच में जब, तो वो होता है 200 एंगस्ट्रॉन्ग वाइड, करेक्ट। उसके बाद देखेंगे ये जो मेम्ब्रेन है ये मेम्ब्रेन सिमिलर होती है सेल मेम्ब्रेन के साथ। जैसा कि जो आपने बाहर सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन से मैंने डिस्कस किया था, तो ये सेल मेम्ब्रेन से जो कि ट्राइलेमिनर होती है उससे ये थोड़ा सिमिलरिटी शो करती है। आइडेंटिकल तो नहीं होती बट सिमिलरिटी शो करती है। सेवेंटी परसेंट सेवेंटी एंगस्ट्रॉन्ग थिक होती है, ठीक है। और उसके बाद हमने देखा यहाँ पर ये जो पेरी न्यूक्लियर स्पेस होता है, पेरी न्यूक्लियर स्पेस कहाँ पर होगा, जैसे कि ये देख रहे हैं ये आउटर मेम्ब्रेन, ये इनर मेम्ब्रेन, और इसके बीचों बीच जो है ये जो इसको बोलेंगे पेरी न्यूक्लियर स्पेस। यहाँ पर इसी की बात कर रहा हूँ मैं। जैसे ये देख रहे हैं ये इनर मेम्ब्रेन है, ये आउटर मेम्ब्रेन है, और इन दोनों के बीच एक स्पेस, एक गैप है, इसको हम बोलते हैं पेरी न्यूक्लियर स्पेस। इसके अंदर फ्लूइड भरा होता है और वो जो फ्लूइड है वही वो फ्लूइड एग्जैक्ट ऐसा ही होता है जैसे अपने Endoplasmic reticulam की जो सिस्टर्नी होती है उससे मैच करता है वो फ्लूइड। और उस फ्लूइड के अंदर एंटीबॉडीज़ होते हैं, लिपिड्स होते हैं, ठीक है, लिपिड ड्रॉपलेट्स प्रेजेंट होंगे इस, इस स्पेस के अंदर, क्रिस्टलाइन डिपॉजिट्स होते हैं, ये सब जो है इसके अंदर ऑब्जर्व किया गया है इतना मटेरियल। अब हम बात करेंगे जैसे आउटर मेम्ब्रेन के बारे में।
Outer membrane continuous with continuous with endoplasmic reticulum. आप देखेंगे Endoplasmic reticulam जो है आउटर मेम्ब्रेन से जो है अटैच है, और इन दोनों में आप ध्यान से देखेंगे आउटर मेम्ब्रेन पर भी राइबोसोम प्रेजेंट होता है और इन और Endoplasmic reticulam जो इससे अटैच है इस पर भी राइबोसोम प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये जो है इससे कॉन्टिन्यूटी शो करता है। उसके बाद आप देखेंगे इन दोनों पर राइबोसोम प्रेजेंट है, बट सम एरियाज, कुछ ऐसे एरियाज हैं न्यूक्लियो जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है उसमें कुछ ऐसे एरियाज हैं जिस पर राइबोसोम एब्सेंट नहीं होता है, ठीक है। और वो जो पार्ट होगा वो वेसिकल फॉर्मेशन या ब्लैबिंग में यूज़ होता है, करेक्ट। और उसके बाद हम बात करते हैं अगर इनर मेम्ब्रेन के बारे में, ये तो था आउटर मेम्ब्रेन के बारे में जिसमें आपने जाना कि आउटर मेम्ब्रेन पर राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं, वो Endoplasmic reticulam से कंटिन्यूटी शो करता है, और ये आउटर मेम्ब्रेन जो होता है इस पर राइबोसोम जो होते हैं प्रोटीन का संश्लेषण करते हैं। अब ये जो इनर मेम्ब्रेन है, इनर मेम्ब्रेन के अंदर की तरफ देखेंगे कुछ इसमें जो थ्योरीज हैं, जैसे कि ये, ये जो आप देखेंगे इस ये जो इनर मेम्ब्रेन होता है इसके जस्ट नीचे की तरफ ये जो आप लेयर देख रहे हैं, ठीक है, ये लेयर कहलाती है फाइब्रस लेमिना, ठीक है, फाइब्रस लेमिना इसको बोलते हैं। ये जो है 300 एंगस्ट्रॉन्ग थिक होती है, ठीक है, फाइबर, इसको हम बोलेंगे फाइब्रस लेयर, फाइब्रस लेमिना जो है कहलाती है, और इसमें जो है 300 एंगस्ट्रॉन्ग थिक होती है। ये क्या, इसका function अभी मेन function कोई ये डिटरमाइन नहीं कर पाया है, इसके मेन function के बारे में कोई नहीं जान पाया, लेकिन इतना कहते हैं कि हाँ ये सपोर्टिंग की तरह काम करता है, ठीक है। ये जो है न्यूक्लियस में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को सपोर्ट करने का काम करता है, ठीक है, न्यूक्लियर एनवलप को। और इसके बाद आप देखेंगे nuclear pore. अभी तक आपने क्या देखा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बारे में थोड़ा डिटेल लिया कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है आउटर और इनर दो प्रकार का होता है, इनके बीच स्पेस होता है और इनमें राइबोसोम भी आउटर मेम्ब्रेन पर प्रेजेंट होते हैं। अब हम देखते हैं nuclear pore. इनके बीच बीच में आप देखेंगे तो परफोरेटेड काफ़ी सारे पोर्स प्रेजेंट होते हैं। इन पोर्स की संख्या बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, इनकी पोर्स की संख्या 500 से 1000 तक हो सकती है। सो nuclear pore जो होता है, अब देखेंगे इसमें इसे सबसे पहले जो ऑब्जर्व किया सेल के अंदर, nuclear pore को न्यूक्लियस के अंदर सबसे पहले ऑब्जर्व किया वो है कॉलन एंड टॉमलिन नाइन, ठीक है, टॉम, इन्होंने जो है 1950 में जो है एम्फीबियस की ऊसाइट सेल्स के अंदर जो ऊसाइट्स की जो न्यूक्लियस है उसके अंदर इन्होंने इसको ऑब्जर्व किया कि जो न्यूक्लियस होता है उसके उसमें जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है उसमें पोर भी प्रेजेंट होते हैं जिससे ट्रांस मटेरियल का ट्रांसपोर्ट हो सके। So in nuclear membrane are perforated many pore, काफ़ी सारे पोर होते हैं और ये पोर 400 से 1000 एंगस्ट्रॉन्ग वाइड, मतलब इतने चौड़े हो सकते हैं, ठीक है। और ये सर्कुलर और ऑक्टागोनल इन शेप, इनकी जो शेप है वो लगभग सर्कुलर होती है और ऑक्टागोनल इन शेप। ये जो आप देख रहे हैं थोड़ा डिटेल में दिखाया गया है। ये क्या है, ये है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और ये भी है, ये जो है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, और इनके बीच में ये जो जगह है इसकी इसकी बात की गई है, ठीक है। अगर आप इसको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से और ज़्यादा जूम करके या डिटेल करके देखें तो ये ऐसा डायग्राम आपके सामने निकल कर आएगा, जिसके अंदर आप देखेंगे ये जो सेंटर वाला पार्ट है एक रिंग जैसा पार्ट बनाता है जिसको हम बोलते हैं पोर कॉम्प्लेक्स, ठीक है। अब इस पोर कॉम्प्लेक्स के अंदर आप देखेंगे कि और भी पोर प्रेजेंट होंगे, ठीक है। सेंटर में एन्युलाई प्रेजेंट होता है।
अब यहाँ पर ये क्या, ये है, ये जो रेड रेड कलर में बनाया मैं, मैंने बनाया है, ये राइबोसोम है, ये राइबोसोम की लार्ज यूनिट और ये राइबोसोम की स्मॉल यूनिट होती है। इन राइबोसोम कहाँ पर अटैच है, ये आउटर मेम्ब्रेन पर प्रेजेंट, प्रेजेंट है, ठीक है। ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की आउटर मेम्ब्रेन पर राइबोसोम प्रेजेंट है और ये इनर मेम्ब्रेन पर प्रेजेंट है। उसके बाद ये देखेंगे ये फाइब्रस लेमिना इनर मेम्ब्रेन के नीचे की तरफ फाइब्रस लेमिना प्रेजेंट होती है जो कि इसको सपोर्टिंग का काम करती है और इसके अंदर जो है एसिड प्रोटीन भरा हुआ रहता है, ठीक है। और ये होता है इसमें पोर कॉम्प्लेक्स जो कि मटेरियल को रेगुलेट करता है, ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल को जो है डायरेक्शनल करता है, डायरेक्ट मतलब कि अभी जैसे कि ऑलरेडी मैं बता ही चुका हूँ कि जब इसे प्रोटीन की ज़रूरत होती है तब ये यहीं से प्रोटीन अंदर भी आता है न्यूक्लियर न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर, और मैसेंजर आरएनए या राइबोसोम यहीं से सिंथेसिस होकर बाहर भी जाता है, ठीक है। तो इस तरह से जो ये पोर है ये जो है मटेरियल का ट्रांसपोर्ट का काम करता है, करेक्ट। ये जो आप मॉडल देख रहे हैं इसमें अलग-अलग साइंटिस्ट ने अपना अलग-अलग मॉडल देकर के इस पोर कॉम्प्लेक्स को समझाया कि नहीं ये पोर कॉम्प्लेक्स ऐसा होता है। जैसे कि ये जो आप मॉडल देखेंगे इसमें भी इन्होंने कहा कि यहाँ पर ये लगभग 8 से ये जो ये जो मॉडल दिया था वो दिया था वाइवर ने 1961 में, ठीक है। इन्होंने पोर कॉम्प्लेक्स को मॉडल को ऐसे समझाया, इसमें दिखाया, इन्होंने बताया कि सेंटर में एक रिंग की तरह एक स्ट्रक्चर होती है, इसको हम बोलेंगे एन्युलस, और उसके बाद इस एन्युलस के अंदर भी एक, एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगी जिसको हम बोलते हैं सेंट्रल ट्यूब, ठीक है, एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जिसको हम बोलते हैं सेंट्रल ट्यूब। ये जो थोड़ा सेक्शन काट लिया गया है इसलिए ऐसा दिखाई दे रहा है, ठीक है, इसका जो है लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन काट कर दिखाया गया है। तो इसमें जो है 150 से 180 एंगस्ट्रॉन्ग का जो है इसमें एक, एक, एक थिक होता है, ठीक है, वो हम बोलेंगे, उसे बोलेंगे सेंट्रल ट्यूब। सेंट्रल ट्यूब की जो डायमीटर देखेंगे तो लगभग 150 से 180 एंगस्ट्रॉन्ग होता है। और इसमें इन्होंने स्पेशल क्या बताया, ये तो लगभग इसी के जैसा है, इन्होंने स्पेशल बताया कि इनके बीच बीच में फाइबर स्ट्रट्स होते हैं, फाइबर स्ट्रट्स, ये जो आप देख रहे हैं इस मॉडल के अंदर इन्होंने बताया कि इसके अंदर जो है फाइबर स्ट्रट्स होते हैं इस nuclear pore कॉम्प्लेक्स के अंदर, ठीक है। और यहाँ पर इन्होंने बताया ये जो पोर होते हैं इसमें माइक्रो सिलेंडर भी होता है, ठीक है, माइक्रो सिलेंडर्स होते हैं जो कि डेढ़ एक सौ बीस से एक सौ पचास एंगस्ट्रॉन्ग थिक होते हैं। इन ये जो आपको बिल्कुल गोले गोले जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं इसके अंदर, एन्युलस के अंदर, उसमें उन्होंने बताया कि 8 माइक्रो सिलेंडर्स होते हैं, करेक्ट। तो इस तरह से उन्होंने स्ट्रक्चर दिखाया। ये जो क्या है, ये, ये सेम वही है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये आउटर, ये इनर मेम्ब्रेन, ठीक है। ये बीच में इन्होंने पोर कॉम्प्लेक्स को समझाया। तो पोर कॉम्प्लेक्स के ऊपर काफ़ी सारे मॉडल्स हैं, लेकिन जो इतना इंपॉर्टेंट है आपके लिए उतना मैंने आपको बताया है। अभी आप इसको फटाफट नोट करें। इस अभी तक हमने न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के पोर, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा। अब हम पढ़ेंगे इसके केमिकल कंपोजिशन कि आखिर वो किन किन चीज़ों से मिलकर बना हुआ है। जैसे फॉर एग्जांपल हर एक चीज़ का अपना एक केमिकल कंपोजिशन होता है कि उसमें कौन कौन से कंपोनेंट, कौन कौन से बायोमोलिक्यूल्स प्रेजेंट है। इसी तरीके से हम यहाँ पर भी देखेंगे, करेक्ट। तो केमिकल कंपोजिशन और function हम देखेंगे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का, और फिर उसके बाद न्यूक्लियोप्लाज्म, क्रोमेटिन और उसके बाद न्यूक्लियोलस, उसी को सारा जो अल्ट्रा स्ट्रक्चर है इसी क्लिप में ख़त्म करके हम function डिस्कस करेंगे और function के बाद वीडियो खत्म करेंगे, करेक्ट। तो चलिए नोट करेंगे।
केमिकल कंपोजिशन, अब हर जितने भी सेल ऑर्गन्स हैं, ठीक है, जितने भी सेल ऑर्गन्स हैं, जो जितने भी ऐसे सेल ऑर्गन जिनके बाहर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, उन सभी की मेम्ब्रेन आप देखेंगे, इवन प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी आप देखेंगे तो उसमें बेसिक कंपोनेंट क्या पाया जाता है, जनरली प्रोटीन और लिपिड्स तो उसमें प्रेजेंट रहता है और कुछ मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स भी, ठीक है। तो इसी तरीके से इसमें भी है, इसमें sixty to sixty five, seventy five percent protein होता है इसकी मेम्ब्रेन में, और 15 से 35, ठीक है, fifteen to thirty five percent lipid भी प्रेजेंट होता है, और लो क्वांटिटी में शुगर, जो कि आप जनरली आपने सभी सेल मेम्ब्रेन या ऐसे और ऐसे ऑर्गन जिसके ऊपर बाहर मेम्ब्रेन पाई जाती है उनमें देखा होगा उनकी मेम्ब्रेन का कंपोजिशन क्या है, प्रोटीन, लिपिड एंड शुगर की क्वांटिटी, कुछ मात्रा में अलग मटेरियल भी हो सकता है, ठीक है, बिल्कुल आइडेंटिकल नहीं मिलेगा आपको, मतलब सभी सेल और सेल मेम्ब्रेन जो है, सेल ऑर्गन के जो मेम्ब्रेन है बिल्कुल सेम तो नहीं होती, लेकिन उनमें बेसिक कंपोनेंट ये सब प्रेजेंट होता है, इतनी बात आप ध्यान रखेंगे। function की अगर हम बात करें कि न्यूक्लियो, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होती है उसका function क्या है, तो number first function protection of genetic material. अब जैसा कि आपको पता है साइटोप्लाज्म है, ये पूरा बाहर साइटोप्लाज्म है, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है और ये अंदर न्यूक्लियोप्लाज्म है। और न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर आप जानते हैं कि हमारा जेनेटिक मटेरियल स्टोर इसी के अंदर है, ठीक है। ये जो क्रोमेटिन फाइबर आप देख रहे हैं, ये नेटवर्क क्रोमेटिन का जो नेटवर्क आप देख रहे हैं, ये क्रोमेटिन जो धागे की तरह आपको दिखाई दे रही है, ये जब सेल डिवाइड होता है तो उस समय ये कंडेंस होकर क्रोमोसोम्स की स्ट्रक्चर बना लेती हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं ना, कुछ इस तरह से कंडेंस होकर के क्रोमोसोम की तरह स्ट्रक्चर बना लेती हैं। तो अब इन डीएनए का या इन क्रोमेटिन नेटवर्क का इसका जो है बाहर जो साइटोप्लाज्म प्रेजेंट है उसके अंदर जो एंजाइम्स है, ठीक है, उनसे प्रोटेक्ट करता है। तो प-, इसका काम क्या है, protection of genetic material saved against mutagenic effect of cytoplasmic enzyme. Cytoplasmic के एंजाइम के थ्रू जो म्यूटाजेनिक इफेक्ट होता है उसके अगेंस्ट ये सेव करता है। तो नंबर फर्स्ट function ये है किसका, न्यूक्लियर, जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है उसका। अभी हम न्यूक्लियस का function नहीं देख रहे हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का function देख रहे हैं, ठीक है, इस इस पॉइंट को नोट करना। उसके बाद आता है न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक एक्सचेंज। अब जैसा कि आपको पता है न्यूक्लियोसोम और जो न्यूक्लियोलस के इसके ये जो न्यूक्लियस है इसके अंदर न्यूक्लियोप्लाज्म प्रेजेंट है और बाहर की तरफ साइटोप्लाज्म प्रेजेंट है, तो इनके बीच एक्सचेंज किसके थ्रू होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के थ्रू होता है, क्योंकि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में पोर प्रेजेंट होते हैं जिससे कि आपस में मटेरियल का एक्सचेंज भी होता है। मतलब एक्सचेंज मतलब अदला बदली, सब्सटेंस की अदला बदली, वो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। उसके बाद आता है organ of other cell membrane. अब जो अदर सेल मेम्ब्रेन है जैसे कि Golgi complex हो जाता है, Endoplasmic reticulam होता है, इनकी मेम्ब्रेन भी किसके थ्रू बनती है, इसी के थ्रू, ठीक है, इसी के थ्रू जो है अदर ऑर्गन ऑर्गेनल मेम्ब्रेन भी बनता है, ठीक है, इस पॉइंट को भी नोट कर लेना। अब हम बात करते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म।
अब क्वेश्चन आपके माइंड में उठेगा न्यूक्लियोप्लाज्म कहाँ पर है, तो ये पूरा का पूरा जो इस, इस न्यूक्लियर एनवलप या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर जो पूरा फ्लूइड भरा हुआ है इसी को हम बोलते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म। और इस न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर आप देखेंगे क्रोमेटिन नेटवर्क धागे की तरह है, इसी के अंदर न्यूक्लियोलस भी प्रेजेंट है, तो इसके अंदर सब कुछ प्रेजेंट है, तो इसी को हम स्टडी करते हैं। तो न्यूक्लियोप्लाज्म इज ऑल्सो कॉल्ड, इसको हम न्यूक्लियोप्लाज्म बोलते हैं, कैरियोलिम्फ भी बोलते हैं और न्यूक्लियर सैप भी बोलते हैं। तो इसको अलग-अलग नामों से भी जाना जाता है। एमसीक्यूज वाले स्टूडेंट इस चीज़ को नोट कर लें ताकि कंफ्यूज ना हो कि कैरियोलिम्फ क्या होता है या न्यूक्लियर सैप क्या होता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एमसीक्यूज इसी के थ्रू जो है कंफ्यूजन किया जाता है। अब उसके बाद आप देखेंगे इसके अंदर जो न्यूक्लियोप्लाज्म होता है इसके अंदर एंजाइम पाया जाता है, ठीक है, रिच इन एंजाइम फॉर किस, कौन किससे एंजाइम, डीएनए रेप्लिकेशन के लिए जो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम होता है वो भी इसी के अंदर पाया जाता है, ठीक है। Messenger RNA synthesis, RNA polymerase पाया जाता है, मैसेंजर आरएनए, ट्रांसफर आरएनए और राइबोसोमल आरएनए इसी के अंदर, इसी कंपोजिशंस के अंदर पाया जाता है, ठीक है। ये जो न्यूक्लियोप्लाज्म है इसी के अंदर messenger RNA, transfer RNA, ribosomal RNA present होते हैं। और आप इसके केमिकल कंपोजिशन के अंदर देखेंगे तो इसके अंदर बाईवैलेंट आयन भी प्रेजेंट है। बाईवैलेंट आयन जैसे कि मैग्नीशियम टू प्लस आयन, ठीक है, मैग्नीज टू प्लस आयन क्या है, मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर ट्वेल्व है, इसमें से दो इलेक्ट्रॉन्स अगर आप निकाल दे तो इस पर दो पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, तो वही बाईवैलेंट आयन बन जाता है, ठीक है। मैग्नीशियम, मैग्ने, मैग्नीज, ये सब क्या काम करते हैं, इनका function होता है एंजाइम का एक्टिवेट, एक्टिवेशन करना, ठीक है, ये एक्टिवेटर होते हैं एंजाइम के लिए, ठीक। अब आप इस न्यूक्लियोप्लाज्म का अगर पावर ऑफ हाइड्रोजन पीएच मान देखते हैं तो पीएच आप देखते हैं स्लाइटली एल्कलाइनिक नेचर का होता है, ठीक है, सेवन पॉइंट फोर, सेवन पॉइंट, अब सेवन से अबव हो जाता है तो एल्कलाइनिक, सेवन से बिलो जब आप नीचे की तरफ जाते हैं तो हमें क्या पता चलता है, वो एसिडिक सॉल्यूशन हो जाता है, और seven is a neutral, so seven point four है तो इसका मतलब ये जो है स्लाइटली एल्कलाइनिक होता है। और इसके बाद आप देखेंगे इसके अंदर न्यूक्लियोलस भी प्रेजेंट है, अभी हम न्यूक्लियोलस का function structure देखने वाले हैं थोड़ी देर में। उसके बाद क्रोमेटिन भी प्रेजेंट होता है, तो ये सारा कंपोजिशन इसके अंदर पाया जाता है। अब हम थोड़ा न्यूक्लियोलस के बारे में, दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में बीएससी फर्स्ट ईयर में आपका जो एग्जाम पेपर होता है उसमें न्यूक्लियोलस के बारे में कई बार पूछा गया है। न्यूक्लियस से रिलेटेड टॉपिक शॉर्ट क्वेश्चन में कई बार मैंने देखा है, कभी कुछ ना कुछ जरूर पूछ लेंगे, क्रोमेटिन हो क्या होता है, या न्यूक्लियर एनवलप क्या होता है, nuclear pore क्या होता है, या न्यूक्लियोलस क्या होता है, कई बार पूछा गया है, इसलिए इसको अच्छे तरीके से आप स्टडी कीजिए। देखिए जैसे ये है हमारे पास न्यूक्लियोलस की स्ट्रक्चर, ये जो आप देख रहे हैं, ये जो आप रेड कलर का स्पॉट देख रहे हैं वो उसी का स्ट्रक्चर यहाँ पर है। अब इसको ये जो है मेम्ब्रेन, इसकी नंबर फर्स्ट function, इसका जो मेन फीचर्स क्या है वो है कि ये जो है मेम्ब्रेन लेस होता है, मतलब इस पर कोई भी मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती, ठीक है। न्यूक्लियोलस पहली बार टर्म किसने यूज़ किया, बोवेन, ठीक है, बोमेन ने बताया कि इसका नाम न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस टर्म इन्होंने यूज़ किया। बाकी इसको ऑब्जर्व किसने किया था, फोंटाना एक साइंटिस्ट है, उन्होंने skin cells of eel, eel जो होते हैं, ईल की इस, अ, ईल की जो स्किन सेल्स होती हैं उसके अंदर सबसे पहले न्यूक्लियोलस को ऑब्जर्व किया था, ठीक है।
और उसके बाद टर्म आप ऑलरेडी जान चुके हैं, बोवेन ने दिया था। इसके स्ट्रक्चर को देखेंगे, ये है पेरी न्यूक्लियर, ये जो बीचों बीचों बीच आपको दिखाई दे रही है, ये मैं पहले बात तो ये कि ये मेम्ब्रेनलेस होता है, दूसरा पेरी nuclear chromatin है, इसके अंदर मैट्रिक्स है, इसके अंदर ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। ऑलरेडी मैं यहाँ पर भी डायग्राम ऑलरेडी बनाकर दिखाई चुका हूँ आपको, ठीक है। इसका जो mainly mainly form with RNA and non histone, ये जो बना होता है ये बना होता है जनरली आरएनए से और प्लस नॉन हिस्टोन प्रोटीन से मिलकर बना होता है। न्यूक्लियोलस का जो कंपोजिशन अगर देखे जाए तो ये जो है RNA plus non histone protein से मिलकर बना होता है और इसके अंदर जो है आरएनए स्टोर रहता है, ठीक है। और इसका मेन function क्या है, ये जो बीच में आप मैट्रिक्स देख रहे हैं इसको हम बोल इस, इसको हम पार्स अमोर्फा भी बोलते हैं। क्या बोलेंगे? पार्स अमोर्फा। और इट इज़ अब्सेंट. अब ये जो न्यूक्लियोलस होता है ये कहाँ पर अब्सेंट होता है, एमसीक्यूज वाले स्टूडेंट्स फिर से यहाँ पर नोट करेंगे कि न्यूक्लियोलस किन किन सेल्स में अब्सेंट होता है। तो ये जो है आरबीसी रेड ब्लड कार्पसल्स में एब्सेंट होता है। ईस्ट में ईस्ट सेल जो होती है, फंजाई आपने पढ़ा होगा, ईस्ट सेल भी फर्स्ट ईयर में ही है, तो इसमें भी एब्सेंट होता है। स्पर्म में भी एब्सेंट होता है, प्रोकैरियोटिक सेल में भी एब्सेंट होता है, करेक्ट। इसका function क्या है न्यूक्लियोलस का? Biogenesis of ribosomal RNA, ribosomal RNA का biogenesis, spindle formation during cell division, जब सेल डिवाइड होना स्टार्ट होती है तो उस समय स्पिंडल फॉर्मेशन का काम किसका होता है? न्यूक्लियोलस का होता है। उसके बाद आता है ये क्या करते हैं, ये जो है रिसीव करते हैं राइबोसोमल प्रोटीन, राइबोसोमल प्रोटीन को साइटोप्लाज्म से रिसीव करते हैं और combine with ribosomal RNA, ribosomal RNA के साथ कंबाइन करते हैं और राइबोसोम की सब यूनिट बनाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि न्यूक्लियोसोम से ही राइबोसोम बनता है। और इस बात को मैं राइबोसोम का जब हम पढ़ रहे स्ट्रक्चर और function ये सब जब हम प्रोटीन सिंथेसिस पढ़ रहे थे तो वो ऑलरेडी मैं बता ही चुका हूँ राइबोसोम के टॉपिक में कि जो है राइबोसोम न्यूक्लियोलस से बनता है। कैसे बनता है, ये क्या करता है, रिसीव राइबोसोमल प्रोटीन, ये जो है साइटोप्लाज्म से राइबोसोमल प्रोटीन को रिसीव करता है और फिर उसके बाद combine with ribosomal RNA, ribosomal RNA के साथ कंबाइन करवाता है और दोनों के दोनों आपस में कंबाइन करके राइबोसोम की सब यूनिट बनती है। अब एक लास्ट पॉइंट है chemical composition of complete nucleus. अभी तक तो हमने जो भी देखा वो अलग-अलग स्ट्रक्चर का केमिकल कंपोजिशन दिखा। अगर मैं एक बार फिर से थोड़ा सा बेसिक लेवल पर जाऊं, कम कम पूरे पूरा जो न्यूक्लियस है इसका केमिकल कंपोजिशन देखूं तो इसमें 80% प्रोटीन पाया जाता है और उस 80% में से 65% जो प्रोटीन है वो एसिडिक न्यूट्रल एंजाइमेटिक प्रोटीन होती है, ठीक है, एंजाइमेटिक प्रोटीन एंजाइम से रिलेटेड, ठीक है। और उसके बाद 15% जो होती है वो बेसिक प्रोटीन होती है, ठीक है, जैसे कि हिस्टोन्स।
करेक्ट। अब उसके बाद इसमें जो है आप देखेंगे 12% भाग जो होता है वो डीएनए का होता है, 5% भाग जो होता है वो आरएनए का होता है, और लिपिड का लगभग 3% भाग होता है, और बाकी जो बचा हुआ जो परसेंटेज है वो मिनरल्स का होता है, जैसे कैल्शियम टू प्लस, बाईवैलेंट जो आयंस मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ, magnesium two plus, sodium plus, potassium present होते हैं, ये बहुत ही कम मात्रा में, ट्रेस एकदम बहुत ही कम मात्रा में प्रेजेंट होंगे बाईवैलेंट आयन, ठीक है। तो ये है पूरा केमिकल कंपोजिशन ऑफ न्यूक्लियस, आप इसको अच्छी तरीके से नोट कर लीजिए। अब हम डिस्कस करेंगे function of nucleus, अभी आप इसको फटाफट नोट करें। दोस्तों लास्ट हेडिंग डालेंगे function of nucleus, one of the most important topic. किसी भी सेल ऑर्गन का function सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है जानना। तो ये जो है लॉन्ग क्वेश्चन में अगर कोई भी तरह का लॉन्ग क्वेश्चन अगर न्यूक्लियस पर आता है तो function जरूर पूछता है, इसलिए आप function जरूर नोट करें। नंबर फर्स्ट है फॉर्मेशन ऑफ राइबोसोम। न्यूक्लियस का मेन function क्या क्या है अब मैं आपको बता देता हूँ। Number first formation of ribosome. Ribosome का फॉर्मेशन कौन करता है? न्यूक्लियोलस। जो न्यूक्लियस के अंदर जो न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होता है ये राइबोसोम का फॉर्मेशन करता है। तो ये पहला पॉइंट ये नोट कर लिया कि राइबोसोम जो होता है वो न्यूक्लियस से ही बनता है। दूसरा है वेरिएशन। दोस्तों जो वेरिएशन देखने को मिलते हैं हमें किसी भी एनिमल्स के अंदर या प्लांट्स के अंदर, वो किसकी वजह से होते हैं? जेनेटिक मटेरियल की वजह से। जेनेटिक मटेरियल कहाँ दिख, पड़, दिखाई पड़ता है? न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है। तो all variation are caused by changes in the genetic material present in the nucleus. जो न्यूक्लियस के अंदर जो जेनेटिक मटेरियल है उसी की वजह से हमें वेरिएशन देखने को मिलता है। तीसरा पॉइंट है सेल डिफरेंशिएशन। जिस समय सेल डिफरेंशिएट होती है, the direct cell differentiation by allowing certain particular sets of gene to operate. इसको जो है कुछ पर्टिकुलर जीन जो होती है वो ऑपरेट करती हैं। नंबर फोर पॉइंट है सेलुलर एक्टिविटीज़। सेल के अंदर जितनी भी सेलुलर एक्टिविटीज़ होती हैं वो सब कौन कंट्रोल करता है? राइबोसोम्स। तो मेन function क्या है? यही मेन function है कि ये सभी सेलुलर एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करता है। Nucleus control all metabolism and other activities through the formation of RNA. RNA के फॉर्मेशन के थ्रू, जैसे messenger RNA, ribosomal RNA, transfer RNA, इन सभी आरएनए के फॉर्मेशन के through which control synthesis of particular types of enzyme. अभी हम डीएनए आरएनए के सभी स्ट्रक्चर को भी स्टडी करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। धीरे धीरे हम पूरा cell biology, structure of chromosome और जेनेटिक का, का पूरा पोर्शन धीरे धीरे हम स्टार्ट करने वाले हैं। लास्ट पॉइंट है genetic information. Chromatin part of the nucleus possess all the genetic information. जो क्रोमेटिन पार्ट है उसके अंदर सभी के सभी जेनेटिक इंफॉर्मेशन है। That is required for the growth, जो कि रिक्वायर्ड होती है किसके लिए? डेवलपमेंट ऑफ ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म के डेवलपमेंट के लिए, रिप्रोडक्शन के लिए, मेटाबॉलिज्म एंड बिहेवियर एटसेट्रा। तो ये जो है फाइव इंपॉर्टेंट function थे न्यूक्लियस के, जो कि आप एग्जामिनेशन पेपर में इसी तरह से नोट करके लिख सकते हैं, ठीक है। बाकी सब न्यूक्लियस के ऊपर हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर कोई आपको डाउट लगता है कि सर ये टॉपिक छूट गया है या इसको एक्सप्लेन करें, डिटेल में एक्सप्लेन करें, अगर आप एमएससी के स्टूडेंट हैं और आप चाहते हैं कि किसी टॉपिक को और ज़्यादा डिटेल में बताना चाहिए तो आप प्लीज़ कमेंट करें, ठीक है। कमेंट्स में आपके सभी रीड्स करता हूँ। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।